नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रिया सिन्हा आपके साथ है। हमारे देश के कई राज्यों में जो लोग भी टीईटी उत्तीर्ण शिक्षक हैं उन्हें सहायक शिक्षक का दर्जा दिया गया है और वेतनमान भी राज्यकर्मी की तरह है। लेकिन बिहार की बात करें तो बिहार में ऐसा नहीं है और अब इसी को लेकर डिमांड कर रहे हैं टीईटी पास शिक्षक। वो चाहते हैं कि बिहार में भी जो लोग भी टीईटी उत्तीर्ण शिक्षक हैं उन्हें सहायक शिक्षक का दर्जा दिया जाए और इसी को लेकर उन्होंने ट्विटर पर यह ट्रेंड करवाया है। तो हम बारी बारी से कुछ ट्वीट्स आपको पढ़कर सुनाएंगे और बताएंगे कि उनका क्या कहना है, क्या डिमांड्स हैं और ऐसा क्यों कर रहे हैं। सबसे पहले अरुण कुमार यादव लिखते हैं, पश्चिम बंगाल, झारखंड सहित देश के कई राज्यों में टीईटी पास शिक्षकों को सहायक अध्यापक का दर्जा प्राप्त है। राज्यकर्मी की तरह संपूर्ण वेतनमान मिलता है। फिर नीतीश सरकार बिहार के सवा लाख टीईटी नियोजित शिक्षक एवं अभ्यर्थियों के साथ अन्याय क्यों कर रही है? टीईटी मतलब सहायक शिक्षक। फिर अशोक लिखते हैं, सुप्रीम कोर्ट के न्याय निर्णय के पैरा अठहत्तर को सरकार लागू करे, टीईटी शिक्षकों को उनका हक मिलना चाहिए। संतोष लिखते हैं, बिहार में तेईस वर्षों से एक भी सहायक शिक्षक की बहाली नहीं की गई है, जबकि हर राज्य में हर साल सहायक शिक्षक बहाल होते हैं, पर इस साजिश पर विपक्ष भी मौन रहता है। रवीश कुमार लिखते हैं, दुखद स्थिति, कितना बुरा लगता है जब सोचता हूं कि टीईटी उत्तीर्ण संपूर्ण देश में पूर्ण वेतनमान पर नियुक्त सहायक शिक्षक हैं और हम बिहार जैसे ऐतिहासिक शैक्षिक गढ़ में चाइनीज वेतनमान पर नियोजित शिक्षक हैं। हैशटैग टीईटी मतलब सहायक शिक्षक। फिर आपको बताएं कि आ, सुरेंद्र कुमार सुमन लिखते हैं, बिहार को गर लाना है शिक्षा में अव्वल स्थान तो टीईटी शिक्षकों को बनाइए सहायक शिक्षक और दीजिए केंद्रारूप सातवां वेतन। हैशटैग टीईटी मतलब सहायक शिक्षक। शैलेंद्र सच्चू लिखते हैं, न भीख न कर्जा चाही, सहायक शिक्षक के दर्जा चाही। और इसके बाद ज्ञान प्रकाश सिंह के ओर से लिखा गया है, एक और आप बिहार वासियों को राज्य के शिक्षा व्यवस्था के विकास के दिव्य स्वप्न स्वप्न दिखाते हैं और दूसरी ओर इस विकास में मुख्य किरदार निभाने वालों का नियोजन के नाम पर शोषण करते हैं। कैसा दोहरा रवैया है विकास बाबू नीतीश कुमार। टीईटी उत्तीर्ण शिक्षकों को उनका हक दीजिए, उनका हक उन्हें मिलना चाहिए। तो ये तमाम ट्वीट्स जो हैं वो किए जा रहे हैं और डिमांड किए जा रहे हैं लगातार। अ, उसके बाद आपको बताएं एक और ट्वीट जो है वो टुनटुन कुमार के द्वारा लिखा गया है, कौन कहता है कि आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो, संघर्ष लंबा है, इसका मतलब यह नहीं कि संघर्ष करना बंद कर दे और इसीलिए उन्होंने, इन लोगों ने ट्रेंड करवाया है टीईटी मतलब सहायक शिक्षक। दरअसल इनका डिमांड बस यही है कि इन्हें भी सहायक शिक्षक का दर्जा दिया जाए, जैसे बाकी राज्यों में टीईटी पास शिक्षकों को दिया गया है, बिहार में भी इन्हें सहायक शिक्षक का दर्जा चाहिए और साथ ही साथ जो राज्य कर्मी के तौर पर वेतनमान होता है बाकी राज्यों में जो है वो यहाँ भी होना चाहिए। और इनका सवाल भी है कि आखिर नीतीश कुमार ऐसा क्यों नहीं कह रही है और विपक्ष भी इस पर मौन क्यों है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे और भी खबरों के लिए आप NEWS PR के साथ बने रहें। धन्यवाद।